भारतिय नौसिना ने शुकरवारज शाम बताया है कि सुमालिया के तठके करीब एक माल वाहक जहाज में फसे 15 भारतिय नागरी को समेथ कुल 21 लोगों को फिलाल सुरक्षिट बाहर निकाल लिये गया है बता दे कि भारती ये नौसिना ने अपने एक बयान में ये भी बताया कि उन्हें मालवाहक जहाज MP लीला नौर्फॉक पर कोई भी अगवा करने वाला विद्रोही नहीं मिला इंडियन नेवी की ओर से बताया गया कि हमें आशंका भी है कि हमारी चेतावनी के बाद शायद समुद्री डाकों ने अपना इरादा बदला और वहां से रफू चक्कर हो गए सोशल मेडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखते वे भारती नौसिना ने जानकारी दी है मरीन कमांडोस को मालवाहक जहाज की तलाशी के दोरान कोई भी समुद्री डाकों नहीं मिला नौसिना ने अंदिश्व जताया कि असल लगता है कि भारती नौसिना के चेतावनी के बाद हाईजेक करने वालों ने अपना इरादा बदला और वहां से वे भाग गए नेवी नहीं ये भी जानकारी दी कि आई एनस चन नहीं अभी भी मालवाहक जहाज के करीब है और उस जहाज को बिजली बहाल करने का प्रयास कर रहा है ताकि अब जहाज अपने अगली गंतब्व की ओर जा सकी बता दे कि इस से पहले ही भारतिय नौसेना का युद्धपोत आई एनस चन नहीं एमवी लीला नारफॉक को बचाने के लिए रवाना हुआ था जैसे ही अधिकारी वहाँ पहुँचे उन्होंने सक्त लहजे में चेतावनी दी कि अगर लुटेरे वहाँ से जहाज को छोड़ कर नहीं जाते हैं तो फिर उनका अंत कर दिया जाएगा मेडिया रिपोर्ट्स की माने तो अधिकारियों ने ये जानकारी दी है कि एमवी लीला नारफॉक पर मौझूद सभी भारतिय फिलाल सुरक्षित हैं इधर एनाई के मुताबिक इस ऑपरेशन में भारतिय नौसेना के मरीन कमांडों शामिल थे नौसेना का ये खेलिकॉप्टर भी एमवी लीला नारफॉक पर निगरानी रख रहा था बता दे कि गुरुबार को ये खबर आई थे कि 15 भारतिय फिला नारफॉक को सुमालिया के तट के किनारे समुदरी डाकों ने अगवा कर लिया इसके बाद भारतिय नौसेना ने अरब सागर में लाइवेरियाई के जंडे वाले व्यापारिक जहास की ओर अपने यिद्दपोग आई एनस चन्नाई को रवाना कर दिया था बता दे कि अमवी लीला नारफॉक एक मालवाख जहास है जो ब्राजील से बहरीन की ओर जा रहा था अचानक एक खबर आई कि समुदरी डाकों ने इस पर कबजा कर लिया है भारतिय नौसेना के अधिकारियों के मताबिक किटनैप किये गए जहास एमवी लीला नारफॉक के किटनैप होने के बारे में गुरवाल शाम को जानकारी मिली थी सुमालिया के तट के पास अगवा किये गए इस जहास पर लाइवेरिया का ज़ंडा लगा है भारतिय नौसेना के विमान जहास पर लगातार नजर बनाए हुए थी इससे पहले क्रो मेंबर के साथ कमिनिकेशन भी स्थापित कर लिया गया था फिलाल सभी क्रो मेंबर जहास के अंदर सुरक्चित हैं साथी अब नौसेना भी पहुँच चुकी और उसने साफ लहजे में ये चेतावनी दे दी कि अगर विद्रोही वहां से जहाज को छोड़ कर नहीं जाते हैं तो फिर उनका अंत किया जाएगा इस खबर में फिलाल इतना ही बाकि कि हम अरताजाब डीट्स के लिए सब्स्क्राइब करें वन इंडिया हिंदी